नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल Ayurvedic Upchar में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे हम सभी, अगर बालों में रूसी हो गई है तो इसकी वजह से बाल बहुत झड़ते हैं, तो क्या ऐसा उपाय करें कि बाल झड़ने बंद हो जाएं, साथ ही साथ रूसी खत्म हो जाए, Dandruff की समस्या बालों में न हो, और एक काम, नए बाल कैसे उगे, यानी कि जो बाल गिर गए हैं उनको वापस कैसे लाएं, बालों के कलर को नेचुरल ब्लैक कैसे रखें, ये सभी समस्याएं इसमें सोल्व हो जाएंगी। अंत तक बने रहिए। बालों में रूसी की समस्या हो तो सरसों के तेल में थोड़ा सा नींबू का रस मिला करके अपने बालों की जड़ों में लगाइए, लेकिन इस मिश्रण को रुई के फोहे से लगाइए। इस उपचार को करने से रूसी तुरंत दूर हो जाती है। कुछ दिन आप लगातार प्रयोग कीजिए। आप चाहें तो अगर रुई के फाहे से नहीं लगा पा रहे हैं तो आप अपने बाल के जड़ में लगाने के लिए अपनी उंगलियों के अगले भाग का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हाथ धो करके इससे फायदा होगा। इसके अलावा रीठा पानी में मसल करके उससे सर धोइए, इससे रूसी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ये बहुत अच्छी औषधि है। या फिर जैतून के तेल और नींबू के रस को मिला करके बालों की जड़ों में लगाइए, इससे रूसी की समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। या फिर मेथी के दानों का उपयोग कर सकते हैं आप। बालों के स्वास्थ्य के लिए ये बहुत अच्छी औषधि की तरह से कार्य करता है। मेथी दाने को रात को आप पानी में भिगो करके रख दीजिए। सुबह इन भींगे हुए मेथी के दानों को पीस करके पेस्ट बनाइए। इसे बालों की जड़ों में आपको लगाना है। कुछ देर बाद बालों को अच्छी तरह से धोना है। जब ये सूख जाए तो इस उपाय को लगातार कीजिए। इससे बाल काले होंगे, चमकदार होंगे और रूसी मुक्त भी होंगे और बाल झड़ने भी बंद हो जाएंगे। इसके अलावा लगभग 100 ग्राम नारियल के तेल में 3 से 4 कपूर मिला करके एक मिश्रण तैयार कर लीजिए। इस तैयार मिश्रण को रात के समय बालों में लगा करके सो जाइए। इस उपाय को करने से रूसी से इस उपाय को करने से रूसी से मुक्ति मिलती है। सुबह इसको आप धो लीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। रूसी मिटाने के लिए मूंग दाल के पाउडर में दही मिक्स करके सिर पर 1 घंटा लगा करके इसके बाद धो देते हैं तो भी आपको राहत मिल जाती है, रूसी की समस्या दूर हो जाती है। तो इस प्रकार से आप रूसी से तो मुक्ति पा जाएंगे। लेकिन अब बात करते हैं हम सभी कि आप नए बाल कैसे उगा सकते हैं। नए बाल यानी कि बाल जो गिर गए हैं उनको वापस कैसे पा सकते हैं। इसके लिए आप प्याज का रस लगाइए। पहले इनमें से कोई भी एक प्रयोग अपना करके रूसी हटाने वाले इतने सारे प्रयोग हमने बताए, एक और बता देते हैं। पानी में भींगी हुई मूंग दाल रख लीजिए और उस, उसको पीस करके आप बालों में लगा लीजिए। इसके बाद जब सूखने लगे तो बालों को धो लीजिए। इससे भी रूसी की समस्या दूर होती है। तो कैसे भी करके आपको इनमें से कोई भी प्रयोग अपना करके बालों की रूसी को गायब कर लेना है, दूर कर लेना है। जब बालों की रूसी खत्म हो जाए तब आपको बालों में प्याज का रस लगाना है। इससे नए बाल भी निकलने लगते हैं। एक और उपाय हमें याद आ गया आप सभी के लिए कि बालों में रूसी हो तो क्या करें, ये भी अपना सकते हैं आप। शहद और जैतून के तेल में थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर मिला दीजिए और इस मिश्रण को बना करके अपने बालों में लगाइए, जड़ों में लगा करके इससे हल्के हल्के हाथों से मालिश कीजिए। इससे रूसी की समस्या भी दूर होती है और साथ ही साथ बालों की ड्राइनेस खत्म होती है, थिकनेस खत्म होती है, यानी कि बाल जो पतले हो जाते हैं बिल्कुल वो ठीक होने लगते हैं, मजबूत होने लगते हैं। आप चाहिए तो इसके बाद हल्का सा नारियल ऑयल लगा करके जब इसे आप धो लेते हैं तो उसके बाद हल्का सा नारियल ऑयल लगा करके मालिश कर दीजिए, इससे बाल मजबूत होते हैं। बालों की समस्या के लिए वैसे तो केवल रूसी खत्म करनी हो तो आप नींबू से भी खत्म कर सकते हैं इस समस्या को, लेकिन उसके बाद कोई ना कोई आपको तेल जरूर लगाना पड़ता है। और इसके बाद जब बाल आपके क्लीन हो जाएं, रूसी मुक्त हो जाएं, तब आप बालों में लगाइए प्याज का रस, इससे नए बाल निकलने में मदद मिलती है। लेकिन इसके साथ साथ आपको पर्याप्त मात्रा में पानी पीना होगा और डाइट अच्छी लेनी होगी जिसमें प्रोटीन की मात्रा अच्छी हो, साथ ही साथ विटामिन ई युक्त भोजन हो आपका, दूध वगैरह का सेवन कीजिए थोड़ा, आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन कीजिए, आपके बाल नेचुरली ग्रो करने लगेंगे, बढ़ने लगेंगे, लंबे होने लगेंगे, साथ ही साथ मजबूत होने लगेंगे और बालों में Dandruff की समस्या नहीं होगी, नेचुरल कलर उनका वापस आ जाएगा, यानी कि ब्लैक हो जाएंगे। साथ ही साथ आपके बाल स्वस्थ रहेंगे और सिल्की भी रहेंगे। ये आपका फ़ायदा होगा। अगर बालों के लिए चाहते हैं तो ये बेस्ट तरीका है, इसे अपना करके अपने बालों की केयर कर सकते हैं। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।